तो स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए वीडियो में। और ये जो वीडियो होगा बिल्कुल कंप्लीट और रिवीजन के तौर पर बिल्कुल शॉर्ट वीडियो होगा। तो चलिए देखते हैं इस चैप्टर का जो बायोलॉजी सेकंड चैप्टर है, इस चैप्टर का नाम क्या है, तो वो है नियंत्रण एवं समन्वय। देखिए, नियंत्रण एवं समन्वय की ज़रूरत क्यों पड़ती है। हम अपने लाइफ में सुबह से लेकर शाम तक और शाम से लेकर सुबह तक हर एक क्रिया प्रक्रिया को करते हैं। अपने हाथ से, अपने पैर से, अपने ऑर्गन सिस्टम को इस्तेमाल करके हम कई तरह के एक्टिविटी को करते हैं और इन सारे एक्टिविटी को नियंत्रण करने का कोई ना कोई हमारे शरीर के अंदर है जो इस चीज़ का नियंत्रण एवं समन्वय का कार्य करता है। तो हम लोग अपने प्रैक्टिसिंग ऑफ लाइफ में सुबह से लेकर शाम और शाम से लेकर सुबह तक हर एक एक्टिविटी को करते हैं। अपने हाथ, अपने पैर का इस्तेमाल करके न जाने कई एक्टिविटी करते हैं, आप लोग भी करते होंगे। और हम अपने सेंस ऑर्गन का इस्तेमाल करके न जाने कई कार्य को एक बार में संपन्न करते हैं। तो हमारे शरीर के अंदर कोई ना कोई ऐसा तंत्र है जो हमारे शरीर का नियंत्रण एवं समन्वय का कार्य करता है। वो कौन सा तंत्र है जो हमारे शरीर का नियंत्रण एवं समन्वय का कार्य करता है, यानी control and coordination का कार्य करता है। तो समझते हैं। देखिए, नियंत्रण करने का कार्य तंत्रिका तंत्र अर्थात इंग्लिश में कहेंगे Nervous system. अब बात करते हैं कि Nervous system की उत्पत्ति कैसे हुई। तो देखिए, बहुत सारे Neuron मिल करके नर्व सेल्स का निर्माण करते हैं, यानी तंत्रिका कोशिका का निर्माण करते हैं। और यही तंत्रिका कोशिका हमारे शरीर के अंदर एक सिस्टम के अनुसार पूरी जाल की तरह फैला हुआ है। देखिए, Neuron का Neuron के बारे में पहले समझ लें। देखिए, Neuron जो है ना, Neuron मिलकर के तंत्रिका कोशिका का निर्माण करते हैं और ये सिस्टम के अंतर्गत आकर के एक Nervous system का निर्माण करते हैं। यहाँ देखिए, Neuron जो होता है ना, ये Neuron शरीर की माने मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका है और यह हर एक गतिविधि के लिए जिम्मेदार होता है। यह सभी तरह की गतिविधि के लिए जिम्मेदार होता है और यह कभी विभाजित नहीं होती है। यानी कि बहुत हमारे शरीर के अंदर कुछ सेल हैं जिनकी विभाजन होती है, लेकिन ये Neuron है जिसकी विभाजन नहीं होती है, ये अलग नहीं होते हैं। अब बात करते हैं चौथा पॉइंट क्या है, कार्यात्मक समन्वय की इकाई होता है। अब ये कार्यात्मक समन्वय होता क्या है, कार्यात्मक तो आप समझ रहे होंगे, नहीं समझ रहे हैं तो समझिए। देखिए, हम लोग एक बार में बहुत सारे कार्य को करते हैं और एक बार में कार्य कैसे करते हैं, तो देखिए, एक बार में देखने और हाथ से हाथ घुमा करके बात करने और कान से सुनने और जीभ को मूव करके बोलने और लिप्स को चला करके बोलने का एक बार में कई सारे कार्य को हम लोग करते हैं। यानी कि हमारा एक बार में कार्य होने का मतलब क्या हुआ, जैसे कि हम आँख से देख रहे हैं, कान से सुन रहे हैं और अपने हाथों से विथ बॉडी लैंग्वेज किसी को समझा रहे हैं। तो ये क्या हुआ, एक बार में कार्य हुआ और इसी एक बार में कार्य होने को कहा जाता है कार्यात्मक समन्वय। और इन्हीं कार्यात्मक समन्वय की इकाई को हम Neuron कहते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं अगला कि हम इस Neuron को एक फिगर के माध्यम से कैसे समझेंगे। तो देखिए, ये Neuron का हमने एक फिगर बना दिया और इसका जो ये आगे वाला जो हिस्सा है, ये जो आगे वाला हिस्सा है, इसमें एक आ, क्या है ना कि एक धागेनुमा संरचना निकली हुई होती है जिसको हम लोग कहते हैं द्रुमिका। ठीक है, उसके बाद ये द्रुमिका जो है ना कि हमारे शरीर के अंदर अगर कुछ भी होता है, जैसे अगर कोई हमको जैसे यहाँ छुआ, ठीक है, तो इसको छूने की आभास हमारा Neuron कराता है। अब ये Neuron क्या करता है, बड़ा ही तेज़ी से इंफॉर्मेशन को लेकर के कहाँ भेजता है, कोशिका काय के अंदर भेजता है। यहाँ पर मैंने कोशिका काय को लिख दिया है, कोशिका काय। और ये जो कोशिका काय होता है ना, ये रंगीन प्रोटीन कण से बना निसिल्स होता है, ठीक है ना, इसको हम कहते हैं निसिल्स। और इसमें जो छोटे छोटे कण होते हैं ना, ये रंगीन प्रोटीन का बना हुआ कण होता है, ठीक है ना। और जो है ना जिसको हम लोग क्या कहते हैं, निसिल्स कहते हैं। इसको अलग से भी मैंने लिख दिया कि इसको निसिल्स कहते हैं। अब यहाँ जो इंफॉर्मेशन होता है ना, अब बताने में हमको भले ही देर हो रही है, लेकिन यहाँ आकर के रुकता नहीं है। यहाँ पर ऐसा नहीं है कि आकर के आराम करेगा और फिर धीरे से इधर जाएगा, ऐसा नहीं है। यहाँ बहुत ही तेज़ी से आता है और उतना ही तेज़ी से फिर क्या होता है ना कि ये रंगीन प्रोटीन कण बहुत ही तेज़ी से आगे की तरफ बढ़ता है। कहाँ बढ़ता है, तो तंत्रिकाक्ष के अंदर जाता है, तंत्रिकाक्ष के अंदर। और ये जो तंत्रिकाक्ष है ये फिर क्या करता है कि इस इंफॉर्मेशन को रोकता नहीं है, इसको भी आगे और बढ़ाता है और बढ़ा करके कहाँ भेजता है, तंत्रिका का अंतिम शिरा को भेजता है, तंत्रिका का अंतिम शिरा। और तंत्रिका के अंतिम शिरा में एक लड़ीनुमा संरचना होती है जो एक, और यही तंत्रिका का अंतिम शिरा जो लड़ीनुमा संरचना होती है ये फिर किसी डेंड्रॉन से जुड़ी हुई रहती है, यानी कि द्रुमिका के किसी एक सिरे से जुड़ी हुई रहती है। और इस तरीका से बहुत सारे Neuron जुड़ करके हमारे शरीर में पूरा फैला हुआ रहता है। अब चलिए इसको और अच्छे से समझ लेते हैं। देखिए, मान लेते हैं कि ये है Neuron, ठीक है, और इसका अंतिम सिरा है ये जो लड़ीनुमा संरचना है यहाँ पर। अब यहाँ पर फिर क्या है, फिर इसी तरह का एक और Neuron, ये जो आगे वाला हिस्सा है, ठीक है, ये आगे वाला हिस्सा इसके जस्ट अंतिम सिरा के पास हमने ला करके रख दिया, यानी ये है Neuron का हेड और ये है आपका टेल, ठीक है ना, Neuron का। और फिर यहाँ पर हेड जो है ना इसी के साथ जुड़ा हुआ रहता है, और ये जुड़ा हुआ रहता है ना तो इसके बीच एक सिनेप्टिक दीवार होती है। इन सिनेप्टिक दीवार के बीच एक रासायनिक विमोचन होती है और इसी रासायनिक विमोचन के दौरान इंफॉर्मेशन काफ़ी तेज़ी से दूसरे Neuron के पास जाती है, ठीक है। इसी तरीके से एक के पीछे एक, एक के पीछे एक लग करके हमारे शरीर में पूरा जो है ना जाल की तरह फैला हुआ है, जिसको हम लोग Nervous system कहते हैं। और इसी Nervous system के माध्यम से हमारे हर एक एक्टिविटी का पता चलता है, ठीक है, समझ गया ना। अब चलते हैं अगला टॉपिक समझने के लिए। यहाँ पर हमने लिखा है तंत्रिका कोशिका, ठीक है ना। इसको एकदम आसान भाषा में हमेशा के लिए दिमाग में रखने के लिए हमने इसको यहाँ लिखा है। देखिए ये जो भाग है ना, ये वाला भाग, ये जो भाग है ये है आपका डेंड्रॉन, और मध्य जो भाग है ये है आपका साइटॉन, और जो अंतिम सिरा है ये वाला, इसको कहते हैं हम लोग एक्सॉन। अब चलिए हमारे शरीर के अंदर किस तरीके से सूचना का हस्तांतरण होती है और किस हार्मोन के द्वारा होती है, इसको हम लोग समझते हैं। तब तक इसका आप स्क्रीनशॉट लीजिए।
तो अब अगला टॉपिक है कि हमारे शरीर के अंदर सूचना का हस्तांतरण कैसे होता है। तो चलिए इसको समझते हैं। देखिए, हमारे शरीर में सूचना का हस्तांतरण एक विशेष हार्मोन द्वारा होता है। उस हार्मोन का नाम क्या है? न्यूरोट्रांसमीटर, जिसको हिंदी में कहते हैं तंत्री संचारी। ठीक है, अब देखिए किस तरीके से, जैसे कि आपको हम समझाए थे कि जो Neuron होता है उसका हेड वाला भाग को हम लोग डेंड्रॉन कहते हैं और मध्य भाग को साइटॉन कहते हैं और अंतिम छोर को जो लड़ीनुमा जहाँ संरचना होती है, जो तंत्रिका का अंतिम सिरा होती है, उसको हम लोग एक्सॉन कहते हैं। तो देखिए, जो हेड वाला भाग होता है उसमें जो द्रुमिका जो हम बताए थे, जो धागानुमा संरचना थी, उस वो द्रुमिका से कोशिका काय के अंदर इंफॉर्मेशन जाती है और यह कोशिका काय बड़ा ही तेज़ी से तंत्रिकाक्ष के अंदर इंफॉर्मेशन को डील करता है, फिर उसके बाद से तंत्रिका का अंतिम सिरा तक पहुंचाता है। तंत्रिका के अंतिम सिरा तक इंफॉर्मेशन रुकती नहीं है, वहाँ पर ऐसा नहीं है कि कुछ देर इंतजार करके फिर उसके बाद से नेक्स्ट जो है ना Neuron को जाती है, नहीं, ऐसा नहीं होता है। तंत्रिका के अंतिम सिरा तक इंफॉर्मेशन पहुंचने के बाद फिर एक और Neuron का द्रुमिका से उसको जुड़ा हुआ रहता है, ठीक है, और वो जो है ना उसके बीच जो रिक्त स्थान होता है जिसको हम लोग कहते हैं सिनेप्स दीवार, ठीक है ना, तो वो कुछ रसायनों का विमोचन कराता है जो विद्युत आवेशों के द्वारा होती है, ठीक है, और बड़ा ही तेज़ी से दूसरे Neuron में ये क्या करता है, सूचना का हस्तांतरण करता है। तो अगला जो हम लोग टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो पढ़ने वाले हैं ह्यूमन ब्रेन के बारे में, ठीक है। तो चलिए यहाँ तक आप स्क्रीनशॉट लीजिए। ह्यूमन ब्रेन जो मानव शरीर का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, हमारे शरीर के अंदर होने वाली हर एक घटनाएं, हर एक इंफॉर्मेशन यहाँ तक पहुँचती है, यानी ह्यूमन ब्रेन तक पहुँचती है, और यह ह्यूमन ब्रेन, यही मानव मस्तिष्क डिसाइड करता है कि उसके बाद कौन सी क्रिया प्रक्रिया करें, ठीक है। जैसे इसको समझना है तो एक उदाहरण के तौर पर हम लोग समझ सकते हैं। मान लीजिए कि यहाँ आपको चींटी काटी या फिर किसी चीज़ का आभास यहाँ हुआ, ये क्या करता है कि इंफॉर्मेशन को लेकर के हमारे ब्रेन तक जाता है और ये ब्रेन डिसाइड करता है कि देखो हमारे आँख के अंदर एक संवेदना पैदा करती है ये ब्रेन, और कहता है कि देखो यहाँ पर क्या बैठी हुई है। तो फिर हमारा दूसरे हाथ को ये इंफॉर्मेशन देता है और इस दूसरे हाथ से हम इस चींटी को मारकर भगाते हैं, ठीक है। तो ये है ह्यूमन ब्रेन का कार्य। अब हम लोग समझते हैं कि ये ह्यूमन ब्रेन रक्षित कैसे होता है। तो देखिए, ये ह्यूमन ब्रेन एक विशेष प्रकार की मजबूत हड्डी से रक्षित होती है, जिस विशेष प्रकार की हड्डी का नाम है क्रेनियम हड्डी, ठीक है ना। और जो सेकंड रक्षा करने वाली जो ह्यूमन ब्रेन की हड्डी नहीं होती है, एक झिलनुमा संरचना होती है जो उसको कहते हैं मेनिंजोइट, ठीक है ना। तो पहला क्या है कि जो हमारा ह्यूमन ब्रेन रक्षित होता है जो जो सबसे मजबूत हड्डी से, वो है क्रेनियम हड्डी, और जो सेकंड रक्षा करने वाली जो झिल्लीनुमा संरचना की होती है वो होती है मेनिंजोइट। अब हम लोग समझते हैं इस ह्यूमन ब्रेन को कि यह बना कैसे होता है। तो देखिए, यह जो बना होता है ना तंत्रिका कोशिका का बना होता है, ठीक है ना, यानी कि नर्व सेल से बना होता है। तभी तो हमारे शरीर को इंफॉर्मेशन को समझता है, उसके बाद से हमें हमारे अंदर संवेदना को पैदा करता है और कहता है कि आगे हमें कौन सी क्रिया प्रक्रिया करनी है। अब हम लोग समझते हैं कि जो मानव मस्तिष्क है, मानव मस्तिष्क के तीन भाग हैं, ठीक है।
देखिए जैसे ये <clears throat> ये क्या है, जैसे कि ये ह्यूमन ब्रेन, आ, मैं तो आ, बिल्कुल क्लियर नहीं बना पाया हूँ, लेकिन समझने के लिए समझिए। ये हो गया आगे वाला हिस्सा अग्र मस्तिष्क, और ये हो गया आपका बीच वाला, और ये हो गया आपका पश्च मस्तिष्क, ठीक है ना। ये जो बीच वाला हिस्सा होता है ना, और ये जो आगे वाला हिस्सा होता है, और ये पश्च मस्तिष्क, इन तीनों के बारे में हम लोग यहाँ समझेंगे। देखिए अग्र जो मस्तिष्क होता है इसके तीन पार्ट होते हैं, एक होता है सेरिब्रम, और एक होता है थैलेमस, और एक होता है हाइपोथैलेमस। सेरिब्रम का काम क्या होता है? सेरिब्रम का काम यही होता है कि हमारे अंदर नए नए सोच और नए नए तरीका से समझने का एक संवेदना पैदा करती है। सेरिब्रम का कार्य क्या होता है? नया नया सोच को पैदा करता है। और थैलेमस का कार्य क्या होता है? थैलेमस का कार्य यह होता है कि हमें बाहरी वातावरण से आभास कराता है, ठीक है ना। बाहरी कौन सी क्रिया प्रक्रिया हो रही है, हमें बाहरी का हर एक क्रिया प्रक्रिया का आभास कराता है, ठीक है। हाइपोथैलेमस क्या होता है? तो हाइपोथैलेमस का कार्य है कि हमारे शरीर के अंदर के टेम्परेचर को मेंटेन करके रखता है, हमारे शरीर के अंदर के हर एक क्रिया प्रक्रिया को मेंटेन करके रखता है, यानी आंतरिक भाग को, हमारे शरीर के अंदर हो रहे हर एक क्रिया प्रक्रिया को नियंत्रण करने का कार्य करता है। यानी हाइपोथैलेमस का कार्य हम कह सकते हैं कि हमारे शरीर के अंदर हो रहे क्रिया प्रक्रिया को नियंत्रण करता है, ठीक है। अब हम लोग आगे समझेंगे जो है मध्य मस्तिष्क। मध्य मस्तिष्क में कार्पोरा एक पार्ट है जो देखने और सुनने का कार्य करता है। कार्पोरा का कार्य देखने और सुनने का कार्य होता है, ठीक है। और सेरिब्रल से, सेरिब्रल है जो, देखिए यहाँ पर ये मध्य मस्तिष्क है ना, तो ये मध्य मस्तिष्क क्या है, हमारे स्पाइनल कॉर्ड से जुड़ा हुआ रहता है। ये सेरिब्रल स्पाइनल कॉर्ड से जुड़ा हुआ रहता है, जो रीढ़ का हड्डी होता है पीछे की तरफ, उसी से जुड़ा हुआ रहता है। और मैं आपको बता दूं ये सेकंड ब्रेन के नाम से भी जाना जाता है। अब हम लोग आगे समझते हैं जो पश्च मस्तिष्क है, ठीक है ना, यानी कि ये पीछे वाला हिस्सा है। देखिए ये वाला हो गया अग्र मस्तिष्क, ये हो गया बीच वाला, ठीक है ना। अग्र मस्तिष्क में हम लोगों ने क्या समझा, सेरिब्रम, थैलेमस, हाइपोथैलेमस, और बीच वाला जो मध्य मस्तिष्क है उसमें कार्पोरा और सेरिब्रल, ठीक है। अब हम लोग समझने जा रहे हैं तीसरा, जिसको कहते हैं पश्च मस्तिष्क, यानी ये पीछे वाला हिस्सा, ठीक है ना। पश्च मस्तिष्क में दो भाग होते हैं, ठीक है ना, दो पार्ट होते हैं, ठीक है ना, सेरिबेलम और मेडुला। पश्च मस्तिष्क का जो पहला पार्ट है वो है सेरिबेलम। सेरिबेलम का कार्य क्या होता है, तो ये हमारे बॉडी को बैलेंस करके रखता है। जब हम लोग चलते हैं ना तो ये हमारे बॉडी को बैलेंस करता है, ये गिरने नहीं देता। और जो सेकंड है मेडुला, ये क्या करता है कि देखिए हम लोग जो खाना खाते हैं ना तो हमारे शरीर के अंदर जाता है और क्या करता है ना कि हमारे शरीर में भोजन की जो पचाने की या भोजन को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ने का जो कार्य कराता है वो कराता है मेडुला, ठीक है ना। तो यहाँ हम समझ गए कि हमारा जो ह्यूमन ब्रेन है वो किन किन तरीकों से कार्य करते हैं। इनके तीन पार्ट हैं, अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क। सेरिबेलम का कार्य क्या है, थैलेमस का कार्य क्या है, हाइपोथैलेमस, कार्पोरा, सेरिब्रम, सेरिबेलम और मेडुला का यहाँ इस टॉपिक में हम लोग क्लियर कर लिए। अब हम लोग अगला टॉपिक पढ़ेंगे, तब तक के लिए आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए।
तो चलिए अब हम लोग पढ़ते हैं अगला टॉपिक, और वो अगला टॉपिक है पादपों में नियंत्रण एवं समन्वय। पादपों में समन्वय समझने से पहले हम लोग एक बार अपने इसके पहले वाले टॉपिक को याद करें कि इंसानों में यानी मानव शरीर में कंट्रोल एंड coordination का कार्य कौन करता था, तो वो करता था तंत्रिका तंत्र, जिसको इंग्लिश में हम लोग कहते हैं Nervous system. अब हम लोग अगला जो टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं कि पादपों में समन्वय किस तरीके से होती है। तो देखिए, पादपों में जो समन्वय होती है ना, यानी कंट्रोल एंड coordination का जो कार्य करता है वो रासायनिक हार्मोन के द्वारा होती है, और वो रासायनिक हार्मोन का नाम है पादप हार्मोन, या फिर इसे आप कह सकते हैं फाइटो हार्मोन। यानी इन्हीं पादप हार्मोन के द्वारा इनका कंट्रोल एंड coordination का कार्य संपन्न होता है। अब देखिए, पौधों में जो गति होती है, ठीक है, पौधों में जो गति होती है वो दो तरह से होती है, एक वृद्धि युक्त गति होती है और एक वृद्धि मुक्त गति होती है। तो समझते हैं कि वृद्धि युक्त गति किसे कहते हैं। वृद्धि युक्त गति ऐसा गति जो बाहरी कारकों की वजह से, यानी बाहरी के वातावरण के वजह से अगर पौधों के अंदर कोई गति या वृद्धि देखने को मिले तो इस प्रकार की गति हम लोग वृद्धि युक्त गति कहते हैं, ठीक है। और एक ऐसा गति जो बाहरी वातावरण से उसको कोई फर्क नहीं पड़ता है, उसे हम लोग कहते हैं वृद्धि मुक्त गति। चलिए हम लोग समझते हैं कि जो वृद्धि युक्त गति है और जो वृद्धि मुक्त गति है, ये जो बाहरी वातावरण अर्थात अनुवर्तन के द्वारा जो संपन्न होती है या अनुवर्तन के द्वारा इस इनके अंदर गति या वृद्धि देखने को मिलती है, ये अनुवर्तन किसे कहते हैं। अनुवर्तन की वह घटना जो पौधों के अंदर बाहरी वातावरण के कारण वृद्धि या गति देखने को मिल रहा हो, तो इस तरह की घटना अनुवर्तन कहलाता है। अब हम लोग अगला बात करने जा रहे हैं कि पौधों में अनुवर्तन की घटना कैसे देखने को मिलती है। देखिए, यह है सूर्यमुखी का पौधा, ठीक है ना, यह है सूर्यमुखी का पौधा, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर सूर्य से आने वाली प्रकाश की किरणें जब इस पर पड़ रही है तो इसके अंदर एक गति देखने को मिल रहा है। गति ये देखने को मिल रहा है कि ये जो पौधा है, सूर्यमुखी का जो पौधा है, ये क्या हो रहा है कि सूर्य की तरफ झुक रहा है। इससे पता ये चल रहा है कि इसके अंदर प्रकाश अनुवर्तन की घटना हो रही है। यहाँ पर हमने लिखा भी है। और ये प्रकाश अनुवर्तन की घटना किन हार्मोन के द्वारा संपन्न होती है, किस हार्मोन के द्वारा ये प्रकाश अनुवर्तन की घटना देखने को मिलती है, तो पौधों के अंदर ऑक्सिन नामक हार्मोन पाया जाता है जो प्रकाश अनुवर्तन घटना कराने के लिए जिम्मेदार होता है। फिर या ऐसे भी हम कह सकते हैं कि सिर्फ प्रकाश अनुवर्तन की घटना कराने के लिए जिम्मेदार ऑक्सिन नहीं होता है, बल्कि इसके जो जड़ें होती हैं वो जल की तरफ आकर्षित होते हैं। अगर इधर जल है तो इसका जो जड़ है वो जल की तरफ आकर्षित होगा, यानी कि पीछे की तरफ भागेगा, और ये इसका जो आगे जो ऊपर वाला हिस्सा है वो सूर्य की तरफ झुकने की कोशिश करेगा। तो जब सूर्य की तरफ अगर आकर्षित होकर के उसके तरफ मूव करेगा, यानी उसके अंदर गति दिखाई देगी, तो यह गति, यह यह परिवर्तन हम कहेंगे कि प्रकाशानुवर्तन की घटना है। और ये प्रकाशानुवर्तन की घटना किन हार्मोन के द्वारा हो रहा है? ऑक्सीन हार्मोन के द्वारा, क्योंकि पौधों में ऑक्सीन नामक हार्मोन पाया जाता है जो प्रकाशानुवर्तन की घटना और जलानुवर्तन की घटना कराता है, जलानुवर्तन की घटना कराता है। ठीक है, पौधों में साइटोकाइनिन नामक एक हार्मोन पाया जाता है जो कोशिका विभाजन के लिए जिम्मेदार होता है। तो यहाँ हम लोगों ने क्या समझा? हम लोगों ने यही समझा कि जो पौधों के अंदर कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन का कार्य करता है वो है पादप हार्मोन, और ये रासायनिक हार्मोन द्वारा संपन्न होती है। और हम लोगों ने समझा कि पौधों के अंदर दो तरह की गति देखने को मिलती है, एक वृद्धि युक्त गति और दूसरा वृद्धि मुक्त गति। तो ये दोनों तरह की गति का जिम्मेदार कौन होता है? तो वो होता है अनुवर्तन। अनुवर्तन एक ऐसी घटना है जो बाहरी वातावरण के कारण पौधों के अंदर कोई वृद्धि या कोई परिवर्तन देखने को मिलता है। अब जो अगला हम टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो है जंतुओं में हार्मोन। देखिए, पादप में भी हार्मोन होता है, जंतुओं में भी हार्मोन होता है। ये हार्मोन की भूमिका क्या होती है? तो हार्मोन की भूमिका यही होती है जो हमारे वृद्धि को नियंत्रित करता है। अर्थात हम कह सकते हैं कि हमारे अंदर जो भी वृद्धि होती है, विकास होती है, इस चीज़ का जिम्मेदार, इस चीज़ को नियंत्रण करने की जिम्मेदारी हार्मोन को दी गई है। तो चलिए समझते हैं कि जंतुओं में हार्मोन वो कौन कौन से हैं और हमारे कौन कौन से वृद्धि को नियंत्रित करने का कार्य करता है। तो देखते हैं यहाँ पर जंतुओं में हार्मोन। पहला है पिट्यूटरी ग्लैंड, ठीक है ना। पिट्यूटरी ग्लैंड यानी जिसको कहते हैं पीयूष ग्रंथि हिंदी में, इसका काम है, यह है वृद्धि हार्मोन जो वृद्धि को नियंत्रित करता है, ठीक है। और सेकंड है थायराइड ग्रंथि जो लैरिनिक्स के नीचे होता है और ये हड्डियों का विकास कराता है। हमारे शरीर में जो हड्डी का विकास होता है वो थायराइड ग्रंथि से ही होता है, ठीक है। उसके बाद से है पाराथायराइड ग्रंथि, और ये जो होता है ना कि रक्त में कैल्शियम की मात्रा को नियंत्रित करता है। हमारे शरीर में अगर खून की कमी हो गई या फिर बहुत अधिक हो गई खून, तो इस चीज़ को बैलेंस करने का कार्य कौन करता है? पाराथायराइड करता है, ठीक है ना। अगला टॉपिक है वो है एड्रिनल ग्रंथि। ये एड्रिनल ग्रंथि का कार्य क्या होता है? तो ये हमारे भोजन की उपापचय कराना होता है, यानी हमारे शरीर में भोजन को पचाने के बाद उसमें से जो पोषक तत्वों की प्राप्ति होती है वो पोषक तत्व हमारे हड्डियों को मजबूती देता है, अर्थात कैल्शियम के रूप में मजबूती देता है, ठीक है ना। तो हड्डियों को मजबूत कराना और हड्डियों में कैल्शियम को पहुंचाने की क्रिया प्रक्रिया और उस चीज़ को बैलेंस और नियंत्रित करने का कार्य कौन करता है? एड्रिनल ग्रंथि करता है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। तो यहाँ तक जो टॉपिक था वो हमने क्लियर कर दिया, इसको आप स्क्रीनशॉट लीजिए। तो यहाँ होता है आपका सेकंड चैप्टर समाप्त, और मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर के साथ नेक्स्ट वीडियो में। और ये वीडियो बहुत ही कम समय में कंप्लीट किया गया। रीज़न is that कि आपका एग्ज़ाम बहुत करीब है और इस एग्ज़ाम को देखते हुए हम एक ही वीडियो में पूरे कंप्लीट चैप्टर करा दिया। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।